नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों केशे हैं आप शबी उम्मिद करते हैं कि भगवान श्रीराम के शुरुबाशे आप शबी बहुत यच्छे होंगे दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि अब आपके जोनकाल में कल शे जो बड़े महत्पुन चमतकार होने वाले हैं दोस्तों यकीन मानिए आप खुशिशे रोने लगेंगे जी हां दोस्तों खुशिशे रोना ही पड़ेगा क्यों दोस्तों ये जो बड़े खुश गबरी है ये जो बड़े चमतकार आख शिबी की जुनकाल में किश्मत श्रबका गठित नहीं होता जिहां दोस्तों जिनके उपर बगवान श्री राम अपना शिर्वात रखते हैं जिनके अच्छे कर्म जिनके अच्छे पुर्शाद और शादिशाद जिनको भक्ति भाव पर पिश्वास रहता है दोस्तों उन्हें के परमकिश्मत सब्सक्राइन दोस्तों करते हैं दोसों कल से आप शिपी का पूरा जीवन बदलने वाले हें जी दोस्तों आप शिपी के जुनकाल में अब खुश्यों का एशा तूफान आने वाला है जिनसे दोस्तों आप शिपी का घर और परिवार अब खुश्यों के लहर के शाथ दोड़ेगा जी हां दोस्तों आप शिपी को बता दी कि अब आपके राशी में आपके जो कुंडली है उनमें दोस्तों लाव-भाव में आपके तीन बड़े योगों का धिर्मान हो चुका है। यानि कि दोस्तों आपके राशी से जो चदरमा है यह लाव-भाव में हैं। और दोसें इनके कारण आपके जूनकाल में शुक्र, गुरु और बुद्ध का अशिम किर्पादिष्टी आप शभी को प्राप्त होने वाले हैं, जिनके कारण धन से जुड़ी शभी प्रकार की शमश्याएं आपके शमाप्त होने वाले हैं, जो भी आपके रिन, जो भी करेशिक कार जो आपके अठाग गई थे, दोस Βसाहरी कार अब आपके पूरे होने वाले हैं, शाथि-शी शाथ दोस्वार आपको बदा दे कि ये शमे आपके बुद्धी आपके किश्मत में बढदत्री होने वाले हैं, जिनके कारण दोस। आपको लापके नए मोके मिलन वाले हैं लापकमाने के कई शारी रहाष्ति आपके किश्मत में आने वाले हैं जिन से दोस्तों आप शिविका जीवन बदलना तय हैं कि यश्मी जो भी गुर्व की बुद्द्ध के स्थिय नियुकि के कुणली के लिए दूसमॉब कंप सर्ण करेगा। श्रमान बढ़ाएगा या श्किर्ती में बढ़त्री होगी श्रादिशा दोस्तों घर में जो भी किल्लात है वो तो खत्म होगी श्रादिशा दोस्तों जिनकारियों में आपको बरकत नहीं हो रहे थी जिनकारियों में आप अशफल हो रहे थे दोस्तों ये शारी कार अब हैं घर के जो भी लाब के अवस्ता है दोस्टों वहया शिमे बढ़ने वाले हैं जहां दोस्टों इसलिए कहते हैं कि दोस्टों ऐसा जिंदगी हर किशी को नहीं मिलता है दोस्टों यह तो भगवान श्रीराम का आप शिबी के ऊपर एक परकारशिया शिर्वाद है जो को दो चीन आपितर को हम्भी जनकारी के आप दोस्तों, चाहिएBOC, इस वीडियो आप और को हैं अज़ो पूंसा पूरी है कोकी कार्यों याकषित पारियों बड़ें के लिए और आपके कर्मों के लिए बहुत थी महत्मुन शाबित होंगे तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और अंतर तक देखेगा उश्य पहले दोस्तों सरपरतन जो भी भगवान श्रीराम के सच्चे भक्त हैं दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरू किजेगा और दोस्तों कमेंट बॉक्ष में सच्चे मन से जय श्रीयाराम जरू लिखेगा दोस्तों भगवान श्रीराम का श्रीर मश्रबाद आप श्यवी को पराप्त होगा जिवनकाल के शमयश आएं आपके श्रमाप्त हो जाएंगे शादे दोस्तों चैनल पर भी से जिहां दोस्तों सीता और राम में शेक कौन अधिक शुंदर है दोस्तों विवा के बाद चारों भाईयों को मिधला की कन्याएं अलग-अलग कोपर में ले गई लक्षमन से मजाकर जब उन्हें शताने लगी तो लक्षमन को ध्यान आया कि भाईया राम को भी यहीं की न निकल कर उसको अभर में आ गए जहां राम और शीता दिरिजमान थे शीता जी की शक्या ने जब लक्षमन को देखा तो आपश में बोली अब तो दो दुल्हों को छेड़ने का अनंद मिलेगा और उन्होंने छेड़ना शुरू कर दिया हमारी शकी शीता तो राम जी से अधिक शुंदर हैं शीता जी उनकी चाया है काफी देर तक जब यह विवाद चलता रहा तो शक्यों ने लक्षमन से कहा अभी निरले हो जाता है कि कौन किसकी चाया है ये बताइए कि चाया का रंग केशा होता है तो लक्षमन ने कहा काला इस पर शक्यों ने खुश होते अगल के भी वे कहा हमारी शीता का रंग जोड़ा है और आपके राम जी का रंग काला है इस लिए से झसीद होता है कि शीता शुंदर है और राम जी 5 उनकी चाया है या शुनकर लक्षमन जी कुछ बोलना शके जी हां दोस्तों तो दोस्तों आज का यह प्रमग्यान अगर आपको अच्छा लगा हूँ इनको शमझ पाए हैं तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा शुलाइक जरूरी केजेगा और दोस्तों कमेंट बॉक्ष में इनके लिए सच्चे मन से लिख दें जै शुरी किष्णा राधे राधे तो आई दोस्तों से के शाथ बात करते हैं कि कल से आप शिभी के कुडली में जो भी लाभाव में तीन बड़े शुभियों का दिर्वान होने वाले हैं इनके कारण दोस्तों आपको कौन-कौन सी बारे करते हैं सबस्तों राधें उस बारे में जनकार ही जरूले आपको पता दे जिक बहुत इसें बहुत अच्य नदीि आपको हाशिल dosky को को कोई उपलब्दी में उनका अतम श्वास बढ़ेगा अपने प्रति और अधिक बया से घ्सकाश में करेगा इसको प्राइन दोसने यह श्मिकर आपकी सावधनी को लिकर बात करें तो दोस्तों अपने अनमशे खर्चों को सिमीत रखें क्योंकि यह शमय जो है अचाना कि कोई बड़ा खर्च आपके शामने आशकता है प्रॉप्टी अतवा गारी शम्दित कोई भी लौन अपन बातों को छोड़कर नए जीवन की तरफ देख पाना आपके लिए शम्बह हो सकता है योग थेरेपिट्स की मदद से भानुतों के जो है उल्जन कम होगी आपको बता दें कि मित्र द्वरा मिला शयोग आपका आत्मिश्वाज भी असमय बढ़ाने वाले हैं पेसे से समय त दोस्तों रचनात्मक तथा रोची पूर्ण कारी में भी कुछ अपना समय वतित करें इससे दोस्तों आपको खुशी मिलेगी मांस्री रूप से भी रिलेक्स महसूल करेंगे यह शमय कुछ चुनोतियां भी आपके शामने आने वाली है प्रन्तु आप पूर्य करेंगे और शफलता भी इनमें हाशील करेंगे बसरती दोस्तों हरे कारी में आपको साधनी रखने की जरत होंगी यह वर्ग किशी बात में आकर कोई गलत काम नो करें या पिर गलत मार्ग नो अपनाए दोस्तों यह में आपके लिए आपके पास योजनाएं तो बहुत देश्य में आपके भूमिकाप परवार के लोगों के लिए महत पूर्ण रहेगी यह जो समय है आपके लिए आपके इंचाश सकती परवल होने के कारण कटिन कामों को भी अशानिश्याब कर पाएंगे करिभी लोगों के शाथ थोड़ा समय वर्दाव रखने की आपको आपके लिए उत्तम है और आपके लिए बैतर पर स्ततियों का निर्मान कर रही है दोस्तों घर में किशी नवीन वस्तु की खरेदारी शमंदी कारी भी हो सकते हैं तथा कारी सोचारू रूप से संपन भी हो सकते हैं इनसे दोस्तों आपका अत्मिश्वास भी यह समय और इन अपने महत्पुन कामों में ध्यान को कह देद रखें आपको बता दें कि अपने किसी नईदी की शमदों की इस्चला गलत भी शावित हो सकती है पैतर होगा कि श्वेंगे अपने कार्यों को शंपन करने का आप प्रियाश करें और इसके प्राण दोस्तों यह आपके अपको बता दें कि आप पर बने हुए कर्च को मिटाने की आपकी कोशिश परगती को और बढ़ रही है फिर दोस्तों खर्चों पर नेंतर लाने की आपको अवश्यक्ता होंगी घर से समय नए खर्चे अचानक सुथपन हो शकते हैं फिर भी दोस्तों पैसा खर्च करते श किसी समाजिक शिविश संता से जुड़ने तथा उसमे अपना शयोग देने में ये शमे अदिकतर शमे वश्यतित होगा अगर घर पर वरतन करने की सोच रहे हैं तो दोस्तों उसके लिए योजना बनाने के लिए उत्तम शमे होगा युवाओं को अपनी मेहनत का शूप पर सकती है समयधारी तता शांती पुर्ण तरिके से काम लेने का प्रयाश करें इनसे दोस्तों आप पस्तितियों को ठीक कर पाएंगे द्यारती अपनी पढ़ाई पर और धिध्यान दे यह आपके लिए बैतर होंगे और इसको प्रान दोस्तों में फिलाल आपके काम अशानी स हो रहे हैं आपको बता दें कि आपके आज पास शकारत्म गुर्जा भी यह में बनी हुई है फिर भी दोस्तों आप पस्तिति का पूरा फाइदा उतना नहीं उठा पा रहे हैं जितना आप सोच रहे थे खुद के जीवन के प्रति अधिक फोकस बढ़ाने की यह में आपको आप शाली नए शंपर्ग भी बनेंगे यह में मार्केटिंग तथा इनसे समय गत्रियों पर अधिक ध्यान दें और लोगों के शाथ में जुल बढ़ाएं दूसरों यह में यह आपकी केरेट के लिए इसमें पहतर शामिद होंगे और इसके प्रांदों से यह में वह साइक अस्तलफर फाइदे की सतियां बन रही है फाइदे की अप्रेक्शा मेहनत भी आपको ज्यादा करनी पड़ेगी आपको बता दे कि दोस्तों कोई खास शबलता पो यह में आपको नहीं मिलेगी प्रंदु आपकी भृष्य क्लिए और भृष्य में आपको अच्छी सपलता की है तो दोस्तों जल्द ही फाइदे के मौके भी मिल सकते हैं कोई ववशाई की आतरा भी इसमें संभव हो सकता है किसी के साथ भी मिलकर कोई प्रोजेक्ट करना आपके रिश्में फाइदे मसाबद होगा तो इन पर आप ध्यान देख सकते हैं और इश्कुपरान दोस्तों आपके केरेट के लिए जी समयोंगे दोस्तों आपको बता दे कि काल चेतर में शभी काम अच्छे तरीके से पूरी होते जाएंगे लेकिन इस बात का ध्यान जरूर रखें कि कि किसी गलत सलाह आपके विजनस में परिशानी का कारण बर सकती है या पिर परिशानी को खड़ कर सकती है इसलिए दोस्तों यश्र में बहतर होगा कि अपने फैशले को प्राक्ति बता दे नोकरी पैशा व्यक्ति भी ध्यान रखें कि कि किसी परकार की रायनीती में आप फंशकते हैं तो सतर करें और इसके प्रांदों यश्र में आपकी लब लाइब को लिकर बात करें कि अर्थात आपके पारिवरिक ज्यवन की तो दोस्तों याश्र में पति-पत्री के शमणों में कुछ मभेध violence रहेंगे अपने शभाव में ही बदलाव लाना आपके लिए जरुरी होगा दोस्तों याश्र में प्रेम शमणों में रिध्यों भी बनी रहेंगी और इसका उ योग आपके उपर बना रहेगा जिसे तो समय आपके लोग लिए सिंता करें आपको बता दे कि दोस्तों पती पतनी आपसी सयोग दोबारा घर तता वायशाय संबंदी सभी कारियों को सुचारों रूप से संपन भी करेंगे तथा परिवार जनों के साथ डिनर तथा घूमने फिरूने का प्रोग्रेम भी बना शकते हैं और अपकी स्वास दैनी सहत को लिकर बात करें तो ये वरसा नूगत बीमारी समदी पुराने रोग दोबारा उठ सकते हैं इसले दोस्तों ये लापरवाई बिलकुल ना बरतें और वैस्ति दिन्चरिया रखें ये आपके स्वास के लिए ये बहतर साबित होंगे और इसको ब कि आपको बता दे नचला जुखाम की समस्या भी आपको प्रेशान कर सकती है दोस्तों यह में लाप रोहाई बिल्कुल ना परते हैं और अपना उचित इलाज ले यह आपके स्वास के लिए बैतर होंगे तो इन सभी चीज़ों पर ध्यान दे